सिस सिस में सा सही फेमस रही है और अपनेय प्रेजिन में अन्बीटेबल रही है जाहे लोगव माथ कूँ रेखनाने वाली रेखने या tenía काफ़ी कमाल की रहने वाली है तो आज हम दो unnecess बात करनी है तर्फ़ इस स्मार्ट फुन के बारे में काफी कुछ एक्साइटिड चीज़ जो निकल कर आई है जिसमें स्मार्ट फून की कुछ Realme Pro Series से तो चलिए अभी हम शुरू कर ले दे हैं अब की बार दोस्तों बता जा रहा है कि जो Realme 10 Series होने वाली यानि 10 Pro होने वाली है Side Punch Hold की बजाए हमें Mid Punch Hold के साथ देखने को मिल जाएगा अभी तक Realme की खास बात रहे दी थी अपने जो भी स्मार्टफोन हो चाहे दोस्तों वो 30,000 या उसे उपर वाले स्मार्टफोन हो या एक Mid Range Pricing वाले स्मार्टफोन हो वो हमें एक Side Punch Hold डिस्प्ले के साथ देखने थे लेकिन अभी बता जा रहे है कि यह स्मार्टफोन में Mid Punch Hold के साथ देखने जाएगा जो कि Super AMOLED पैनल के साथ देखने जाएगा और 144Hz का refresh rate यहां पर हमें देखने को मिल जाएगा जो कि दोस्तों अपने आप में काफी कमाल की बात हो जाती है जिसके वज़े से दोस्तों तो इसके कलर्स हैं वो तो बहतरिन हमें देखने को मिलेंगे ही साथ ही जो smooth होगी display वो भी काफी अच्छी आपको देखने हो मिल जाएगी Windows तो जो इस smartphone की सबसे बड़ी main highlight रहने वाली है वो इस smartphone का chipset रहने वाला है क्योंकि यहां पर MediaTek Dimensity 1300 chipset देखने को मिल सकता है आपने sense चुना हाली की links की अगर मैं बात को तो यही chipset है तो हमें इस smartphone के अंदर मिलने वाला है जो कि अपनी pricing में यह सबसे powerful gaming smartphone हो सकता है और यहां पर heating जैसे issues भी हमें देखने को नहीं मिलेंगे बता जा रहा है कि यहां पर मैं liquid cooling system देखने को मिल सकता है यहां पर मैं camera में दोस्तो इतने changes देखने को मिलेंगे आपको मैंने बता था कि जो Redmi Note 11 Pro है उसमें हमें 200 megapixel का दोस्तो जो rear camera देखने को मिल सकता है लेकिन यहां पर बता जार कि हमें 108 megapixel आई camera देखने को मिलेगा लेकिन यहां पर मैं Sony IMX sensor देखने को मिलने वाला है और आपको पता है जो Sony के sensor होते हैं फाडू होते हैं उनकी जो camera quality होती है एकदम से फाडू होती है तो इस वज़े से जो इस smartphone की camera quality होने वाली है वो भी रियली में काफियंची देखने वाली है यह single selfie देखने लेगी जो कि 32 megapixel की यहां पर मिल सकती है अभी last and final feature की बात को दोस्तों वह smartphone की बैटी रहने वाली है जो कि बता जा रहे है कि 4500 मेच की बैटी देखने जाएगी और 66 वोट का fast चालिना sport देखने जाएगा जिसमें company का claim करना है कि 30 minute के अंदर आपके smartphone को यह fully charge कर देगा तो यह जो सारी चीज़े जो कि smartphone के बारे में निकल कर आई है जो कि मैंने आपको बताई अब आप बताने हैं क्या आपको specs को सुनते वे लग रहा है कि यह अपने pricing में अनबीटेबल smartphone रहने वाल है pricing की बात को दो under 20,000 रहने वाल है launching date की बात को अक्तुबर या निवंबर तक गुता आजा रहे कि अब हमें smartphone देखने को मिल जाएगा तो भाई यह जी सारी चीज़े और सच बताऊं तो भाई जो features निकल कर आए ना एकडम से कमाल के निकल कर हैं जाये दोस्तों camera की बात को performance की बात को smartphone की display की बात को हर एक चीज़ दोस्तों हमें याँ पर करें